दुनिया भर में सिर्फ आज की रात रुख जाओ कितनी कितनी बार कहा कितनी इस्त्रियोंने दुनिया भर में घर की जन्जीरे कितनी जादा दिखाई पड़ती है जब घर से कोई लड़की भागती है क्या उस रात की याद आ रही है जो पुरानी फिल्मों में बार-बार आती थी क्या उस रात की याद आ रही है जो पुरानी फिल्मों में बार-बार आती थी जब भी कोई लड़की घर से भागती थी बारश से गिरे वो लैंप पोस्ट बारश से गिरे पत्थर के वो लैंप पोस्ट महझ आखों की बेचैनी दिखाने भर की रौश्मी घर की जंजीरे कितनी जादा दिखाई बढ़ती है जब घर से कोई लड़की भागती है क्या उस रात की याद आ रही है जो पुरानी फिल्मों में बार बार आती थी जब भी कोई लड़की घर से भागती थी बारश से गिरे वे पत्थर के लैम्प पोस्ट महज आँखों की बेचैनी दिखाने भर उनकी रोशनी और वे तमाम गाने रजत परदों पर दीवानगी के आज अपने ही घर में सच निकले क्या तुम ये सोचते थे कि वे गाने महज अभिनेता अभिनेत्रियों के लिए रचे गए और वे खतरनाक अभिने लैला के ध्वन्स का जो मंच से अटू तुटता हुआ तर्शकों की निजी जिन्दगियों में फैल जाता था तुम तो पढ़कर सुनाओगे नहीं कभी वे खत जिसे भागने से पहले वे अपनी मेज पर रख गई तुम तो छुपाओगे पूरे जमाने से उसका समबाद चुराओगे उसका शीशा उसका पारा उसका अबनूस उसकी साथ पालों वाली नाव लेकिन कैसे चुराओगे एक भागी हुई लड़की के उम्र जो अभी काफी बची हो सकती है उसके दुपटे के जुट पुटे में उसकी बची कुछी चीजों को जला डालोगे उसकी अनुपस्थिती को भी जला डालोगे जो गूंच रही है उसकी उपस्थिती से बहुत अधिक संतूर की तरह केश में उसे मिटाओगे एक भागी हुई लड़की को मिटाओगे उसकी ही घर की हवा से उसे वहां से भी मिटाओगे उसका जो बच्पन तुम्हारे भीतर वहां से भी मैं जानता हूँ उसे मिटाओगे एक भागी हुई लड़की को मिटाओगे उसके ही घर की हवा से उसे वहां से भी मिटाओगे उसका जो बच्पन तुम्हारे भीतर है वहां से भी मैं जानता हूँ कुली निता की हिंसा लेकिन उसके भागने की बात याद से नहीं जाएगी पुरानी पवंचक्कियों की तरह वे कोई पहली लड़की नहीं है जो भागी है और नावे अंतिम लड़की होगी अभी और भी लड़के होंगे अभी और भी लड़कियां होंगी जो भागेंगे मार्च के महीने में लड़की भागती है जैसे फूलों में गुम होती हुई तारों में गुम होती हुई तेराकी की पोशाक में दौरती हुई खचा-कच भरे जगर-मगर स्टेडियम में अगर एक लड़की भागती है तो ये हमेशा जरूरी नहीं है कि कोई लड़का भी भागा होगा कई दूसरे जीवन प्रसंग है जनके साथ वे जा सकती है कुछ भी कर सकती है महज जन्म देना ही इस्तरी होना नहीं है तुम्हारे उस टैंक जैसे बंद और मजबूत घर से बाहर लड़कियां काफी बदल चुकी है मैं तुम्हें ये इजाज़त नहीं दूँगा कि तुम उसकी संभावना की भी तसकरी करो वे कहीं भी हो सकती है गिर सकती है बिखर सकती है लेकिन वैं खुद शामिल होगी इन सब में गलतियां भी खुद ही करेगी सब कुछ देखेगी शुरू से अंत तक अपना अंत भी देखती हुई जाएगी किसी दूसरे की मृत्यू नहीं मरेगी लड़की भागती है जैसे सफेद घोड़े पर सवार लालच और जुएं के आरपार जर जर दूलहों से कितनी धूल उठती है तुम जो पत्नियों को अलग रखते हो वैश्याओं से और प्रेमिकाओं को अलग रखते हो पत्नियों से कितना आतंकित होते हो जब एक इस्त्री बेखोफ ढूनती है कितना आतंकित होते हो जब इस्त्री बेखोफ भटकती है ढूनती हुई अपना व्यक्तित्व एक ही साथ वैश्याओं और पत्नियों और प्रेमिकाओं में अब तो वे कहीं भी हो सकती है उन आगामी देशों में जहां प्रणे एक काम होगा पूरा का पूरा कितनी कितनी लड़कियां भागती हैं मन ही मन अपने रत जगे अपनी डाइरी में सचमुच की भागी लड़कियों से उनकी आवादी बहुत अधिक है क्या तुम्हारे लिए कभी कोई लड़की भागी क्या तुम्हारी रातों में एक भी लाल मोरम वाली सड़क नहीं क्या तुम्हें दामपत्य दे दिया गया क्या तुम उसे उठा लाए अपनी हैसियत अपनी ताकत से तुम उठा लाए एक ही बार में एक इस्त्री की तमाम राते उसके निधन के बाद की भी राते तुम उठा लाए एक ही बार में एक इस्त्री की तमाम राते तुम नहीं रोए प्रत्वी पर एक भी बार किसी इस्त्री के सीने से लगकर सिर्फ आज की रात रुख जाओ तुमसे नहीं कहा किसी इस्त्री ने सिर्फ आज की रात रुख जाओ कितनी कितनी बार कहा कितनी इस्त्री ने दुनिया भर में सिर्फ आज की रात रुख जाओ कितनी कितनी बार कहा कितनी इस्त्रियों ने दुनिया भर में समुद्र के तमाम दर्वाजों तक दौरती हुई वे आई सिर्फ आज की रात रुख जाओ और दुनिया जब तक रहेगी सिर्फ आज की रात भी रहेगी